नमस्कार, मैं हूं अरुण पटेल और आप देख रहे हैं The Bihar Mail. आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी लड़की की जिसे मछली भात खाना इतना पसंद है कि वो विदेशों में भी इसे खोजती रहती है। वो अपने गमछे को विदेशों में हर जगह सबसे परिचित कराना चाहती है। दौड़ना उसके जीवन का एकमात्र मकसद है और जिसने पिछले पंद्रह दिनों में चार स्वर्ण पदक जीत लिए हैं। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी होनहार धावक की जिसका नाम है, जी हाँ, हिमा दास। हिमा दास जी ने पिछले पंद्रह दिनों में अपने चार स्वर्ण पदक जीते। तो आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे वो बातें जो हिमा दास ने अपने बारे में बताई हैं, इसलिए ज़रा ध्यान से सुनिए। हिमा से जब कोई अपने परिवार के बारे में बताने को कहता है तो हिमा कहती हैं कि वो एक किसान परिवार से आती हैं। वो किसान परिवार से आने की भी उनकी वजह भी बड़ी दिलचस्प है। वो बताती हैं कि उनके पिता ने आईटीआई किया था, लेकिन आग में उनके दस्तावेज जल जाने की वजह से वो किसान बन गए, क्योंकि उनके पास कोई ऐसा प्रूफ ही नहीं था जिससे वो दिखा पाएँ कि वो आईटीआई पास आउट। आसाम की रहने वाली हिमा दास एक संयुक्त परिवार से आती हैं जिनके पास कुल साठ बीघा ज़मीन है, जिनमें कई मछलियों वाले तालाबों के खेत भी हैं। यहीं से आप समझ सकते हैं कि हिमा दास को मछलियाँ क्यों पसंद हैं। हिमा दास कहती हैं कि उनके परिवार में उनका लालन पालन बड़े ही सामान्य तरीके से हुआ है, जिसमें उन्हें मूलभूत समस्याओं का कोई ऐसा अभाव नहीं रहा कभी भी, और हमेशा उनका परिवार उनके साथ खड़ा रहा। अब हिमा को ढींग एक्सप्रेस भी कहा जाने लगा है, क्योंकि हिमा का जन्म ढींग के पास कांधुलीमारी गांव में हुआ था। हिमा जो कि फुटबॉल खेलने की शौकीन थी और फुटबॉल की एक प्लेयर थी, पर क्योंकि भारत में महिला फुटबॉल का कोई भी भविष्य नहीं है, इसलिए हिमा ने अपनी फुटबॉल छोड़कर वो एक धाविका बनी। वो अभी अभी बारहवीं की परीक्षा पास कर चुकी हैं और आगे आने वाले ओलंपिक्स में हम ये सपना लेकर बैठ सकते हैं कि वो हमारे लिए एक स्वर्ण पदक लेकर आएंगे। शुक्रिया।